पोई में मुझा है जो दिए खेर को और पेंट आधाता यह प्सकों जनका मैं मॉढू स्वरी अलाय्ट चला किया था और इसके लिए मैं यां जो यई सिर्फ हमालि में पर किद्पिया चाता है सिर दंबुर में लाइटी जाता है आम्पी में लाइट ने जाता है पद्दुबिल में लाइट नहीं जाता है गाउं में लाइट नहीं जाता है राजबारी में कभी कभी लाइट काट दिया जाता है anyway मैं कहा में था हाँ मेरा question जो मैं live कर रहा था first of all sorry light cut गया इसके लिए connection चला गया था अभी line ठीक है you can all hear me सब्सक्राइब करें तो एक question था फ्रम अमर्जीत दे बर्मा और पार्था दे बर्मा की आर ग्रेटर टीप्रा लाइन अंद इंद सेम थिंग इफ नॉट इस 244 ए और डारिक फंड सबसे पहले है constitutional solution के अंदर सब आता है constitution के solution के अंदर जो भी चीज constitution के अंदर है वह आता है और वह हम बात करेंगे obviously डारिक फंड तो हो गई obviously 244 ए तो हो गई obviously जो हमारा मुद्दा है मेरा point है वह भी हम रखेंगे दूसरा पार्टी वह उनका point रखेगा लेकिन जब हम 10 point रखेंगे वह 10 point रखेंगे और जब बात होगा तभी इसका solution निकलेगा लेकिन solution कोई मुझे जेल में नहीं काल सकता है अगर मैं कल बोलता हूं ग्रेटर ती प्रहला क्योंकि Constitution of India हमें अलाव करता है हम जाके बात करेंगे वह कहेंगे कि चलो यह अभी नहीं है वह नहीं है मैं बोलोगा यह होना चाहिए वह होना चाहिए जब बात होगा आमने सामने बात होगा बराबर का बात होगा तभी इसका solution निकलेगा लेकिन जो हां Government of India कह रहा है हां CPM कह रहा है हां Congress कह रहा है हां तो शुरू कर दीजिए जमीन का अधिकार अगर मैं कह रहा हूं हां आप कहेंगे हां तो सॉल्फ कर दीजिए अगर Village Police आना है तो मैं कह रहा हूं कि लाइए आप कहता है ठीक है तो हो जाएगा हमारा जो अधिकार है जहां में हम लोग एक दूसरे से अग्री करते हैं उसको तो अग्री कीजिए तो यह बात मैंने कहा है राइटिंग में होना चाहिए और जब तक मैंने पहले भी कहा है कि जब तक राइटिंग में इंटिकलेटर का नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक हम जहां में है वही में बैट के रहेंगे हमको तो एक ओफिशिल नोटिफिकेशन मिलना पड़ेगा यह मेरा पुजिशन अभी और एक क्वेस्टिन आया है धन्त रुपरा और थॉमस से तर इस नो क्लिर स्टेटमें गिवन बाइब बीज़पी स्पोक्सपरसन सम्मित पात्र रड़ इसका रडिशना सम्मित स्टिशना शूशना सबस्ट हुज एक रड़ेगा तो एक निए. है जा प्ट्रॉप्ट्बिकेशन थिए व्याधिया है उश्दिकेशना न प्रॉप या सब्सक्राइब करें लिए अपने पार्टी के और से जो बोला है मैंने भी ट्वीट किया कि बात होगा कि bigger ने उसको नहीं बोला है कि बात के हैस्त हैस्ट बीजरी सेट एड़ यह बात होगा जो मैंने ट्वीट किया है डिया है की होग मिनिस्टर ने कहा है कि बात होगा और एक इंटर को कहिए जाएगा मैंने यह statement कल दिया है त्रुप्रा के government ने इसको deny किया है अगर यह बात नहीं सच होता तो deny करो deny नहीं किया नहीं तो कि यह मुझे बोला गया है अब देखना है कि आने वाले दिन में इसका notification आता है और हम बात कैसे शुरू करते हैं अगर नहीं आएगा तो अलग बात है लेकिन मुझे लगता है कि जब home minister और इंडिया ने हमें यह बात कहा है तो हमें उनको समय देना चाहिए कि वो एक official interlocutor appoint करें और मैंने statement जो बाहर में दिया है पब्लिक में हैं मीडिया के सामने बीजेपी ने तो और स्टेट कमेंट ने इसको डिनाई नहीं किया है इसका मतलब है अशॉरंस तो मिला होगा कि दूसरा question है कि स्पेकिलेशिट कथार जमातिया सब और कि थी प्रव यह ए Tex that टीप्रा मौ्था विलिबकंप पॉइंन अश्चिट कन अज्य आइस थरी निश्टर as pond अ लिकिन हम लोग फर जीट के lapse की तीन आढमी को मीनिस्टर बनाना था हैं हम लोग ईलेक्शन यह आई आपका प्यार से और आपको बोला गया है कि आपको आपका संव्यधानिक अधिकार दिया जाएगा तो जब तक हमारा ये constitutional solution का agreement नहीं होता है तब तक हम मिनिस्टर नहीं बना में पोस्ट मिनिस्टिरियल पोस्ट नहीं ले जो गलती IPFT ने 2018 में किया कि कमिटी बनने के बाद immediately मंत्री बन गए उसके बाद चुप रहे क्योंकि मंत्री बन गए तो प्रेशर नहीं कर सके कमिट को हमारा बुकुंग बारा का अधिकार के बारे बात करने के लिए वो गलती IPFT का गलती तिप्रा मॉथा नहीं करेगा जब तक हमारा solution का agreement नहीं होता है जब तक constitutional solution नहीं मिलता है जब तक हमारा demand का achievement नहीं होता है जब तक हमारा तिप्राशा को कुछ नहीं मिलता है तब तक हम लोग government में नहीं बैठेंगा कि I hope मैं clear हूं कि क्योंकि 2-3 लोग लिखते रहते हैं 2-3 लोग लिखते रहते हैं लेकिन लिखने से कुछ नहीं होता मैं ना मंत्री भी नहीं बन सकता है तो मुझे क्या चाहिए मुझे आपको कुछ देना है और आपको अगर कुछ देना है तो इसके लिए एक वोपर हमें एक संग रहना है आपको संग गदारी नहीं करता है जो गलती कि आई पी एफ्टी ने किया वो गलती बुबागरान नहीं करेगा तूसरा क्वेस्टिन है अगें बाइक कथार इस नौट नो धन वे और नाई विलिंग तो शिट न आप पोजिशन नहीं होगा व्यों पॉपजिशन में बैठेंगे इतना साल ऑपोजिशन में बैठेंगे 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 बैट जाएगे हमारा जो 13 MLA से वो तो कोई सरकार में आज तक एक भी MLA मंत्री बना नहीं सिर्फ अनिमेश और पिश्यकितु पहले MLA थे वो टैम भी ऑपोजिशन में थे और अनिमेश जब पिश्यकितु था वो तो मंत्री नहीं बना तो हमको कोई लालच नहीं और जो हमारे 11 MLA और हैं सब नए नए हैं फ्रेश हैं MLA बना वो भी आपका आशिरवाद है वो भी आपका क्रिपा है उससे हम खुश हैं अगर कुछ और मिलता है तो हम से पहले हमारा तीपराशा को 14 लाग तीपराशा को कुछ दे दो उसके बाद हमें कुछ दे दो लेकिन कि जब तक आपको कुछ नहीं मिलेगा हम लोग अपने लिए कुछ नहीं देगा हमेद तृपुरा से क्वेशिन है को जैड़ समसर्किलेशन इन सोशल मीडिया कुछ इंडिया में कि कुछ डिमांड लिस्ट दिया गया था यह सही है कि गलत है हमने जो भी डिमांड हम कि Facebook में और Social Media में शेर नहीं करेंगे ये बात high level में है ये बात हम Facebook से या Social Media से leak करके यह सब जो What's Apple group में चल रहा है वह फेख है जो भी होगा तो high level में होगा हम लोग अपना जो demand है ओ अ particulier को देंगे और जब approve होगा तब उसके बाद हम आपको पताएंगे किया बात हो रहा है तो यह जो चल रहा है सोशल मीडिया में वह 100 पसेंट नकली खबर है आर्थी रियांग एन सचलंग दे बर्मा से क्वेस्टिन है यह मेरा प्राइविट क्वेस्टिन नहीं पताया आपको कि आपका है अर्व बाद में आशर करता है अपने हैं के बारे सरिथा चौधरी और नुपुर पाल ने एक सवाल पूचा है दस हजार तीन सो तेज़ टीचर कर दिया बुबागरा विल्यू है टेन थाउजन त्री ट्वेंटिटी त्री टीचर आपके पास एक छोटी सी बेटी है मैं आपको गैरेंटी करके बूलना चाहता हूं कि जब हम बात करेंगे तो आपका इशू भी 100% उठाएंगे और वान टाइम सेलूशन का आपका भी वान टाइम सेटलमेंट का आपका भी मैं बात करूंगा आपने दस हजार तीन सु तेज़ टीचर ने बहुत कश्ट उठा इलेक्शन खतम हो गया इसके यह मतलब नहीं है कि दस हजार तीन सु तेज़ टीचर को मैं भूलूंगा मैं आपका फाइट आपके सांग जो गलती काम हुआ है आपके सांग गलत काम हुआ उसके लिए मैं इशू उठाते रहूंगा और जो डायलोग होगा उसमें भी मैं ये बात उठाऊंगा राइटिंग में उठाऊंगा मैं आपको ये आज इस लाइव वीडियो से गैरंटी देना चाहता हूँ दस हजार तीन सु टीचर का कि मैं आपको छोड़ूगा नहीं मैं आपके साथ खड़ा हूँ और मैं आपके लिए फाइट करूँ अब तो इलेक्शन भी नहीं गोल्ड भी नहीं तभी भी मैं आपक के साथ रहूंगा और एक क्वेश्चिन आया है प्रसुन देव बर्मा से प्रसुन देव बर्मा उसका सवाल है कि क्या तेरा एमिलेज एक संग रहेंगे यह तेरा एमिलेज कहीं नहीं जाएंगे यह तेरा एमिलेज का खून भी आप ही का खून है और मैं हंड्रिट पसंद जानता हूं कि कोई हमारे तेरा एमिलेज को इधर से उधर नहीं कर सकते हैं हाघ कर लीकिन अगर आपका दिल टूत गया अगर और आपशो को डॉट करने लगे की कि तप यह तिरा एमिलेज का भी दिल ने फोड़ा सा ड्व आप में जब आप अपने आपको डाउट करते हो तब भुबागर अपने आपको Осब सब जो तक सब आप आप अगर आप एक रहेंगे अगर आप ठाणसा रखेंगे तो मेरा तेरा एमले को भी शक्ति मिलेगा एक रहेंगे लेकर अगर आप अपने उपर विश्वास नहीं करोगे आप अपने उपर डाउट करोगे तब हमारे लोग कमजोगा कि मैं आपको बोला चाहता हूं कि हम में से कोई भी तेरा एमले गवर्मेंट में नहीं बैठेगा जब तक हमको Constitution solution नहीं में यह मेरा गैरेंटी और एक सवाल आया है और एक सवाल आया है अनन्त रक्षित कि अनन्त रक्षित उसने हमको पूचा है कि इस election में आपको क्या लगता है बंगाली ने किसको वोड किया त्राइबल ने किसको वोड किया कि देखे मेरे पास काजस है डेटा है मेरे पास डेटा है पूरा डेटा है मेरे पास और डेटा में क्लेली लिखा गया है कि 62 परसेंट और मॉस्सक्टी टूपसेंट 60 से उपर जो हिंदू-बंगाली बूत एरियास है जहां में हिंदू-बंगाली ज्यादा थे वहां में बीजेपी ने सीपीम और कॉंग्रेस ते जाधा वोट लिया इसका यह मतलब है कि मोस्ट बिंगॉली जो नॉन माइनॉरिटी है जो हिंदू है जाधा करके उन्होंने बीजेपी को वोट किया है कि दूसरा डेटा में आया है कि अबाउट सेविंटी फाइफ टू सेविंटी सेविंटी सेविंट परसेंट ओवरॉल जो तीप्रासा है उन्होंने तीप्रा माथा को वोट किया और तीसरा डेटा है कि अनन्त बाबु यह तीसरा डेटा है कि यह जो मुसल्मान ने दिया है जहां में सीप्यम फाइट किया है यह कॉंग्रेस फाइट किया है वहां में ओवर नैंटी पसंट ने कि सीप्यम और कॉंग्रेस को वोट किया मौथा को वोट नहीं किया और वीजेपी को वोट तो इससे क्लियर बात है कि ट्राइबल ने मौथा को ज्यादा वोट किया है यह डेटा बता रहे है कि डिंगॉली हिंदू ने ज्यादा बीजेपी को ओवर सिक्स्टी पसेंट वोट किया है और मुसल्मान ने ज्यादा करके वोट किया है और सीपीएम पाइश जो लोग आज मेरे उपर उंगली उठा रहे हैं आप मुझे मालूम नहीं आप किसको वोट करते हैं रक्षित ब अबर कि महराजा ने ट्रायबल को बesta कि बोला की पॉण्ग्रिस और सीपम को वोट नहीं देने के द 이번 कि लेटा उस बता रहीए कि डेटा है कि आपके खुद के ही Community ने आप अपने ऑपने ही Community का वोट अपने पार्टी में नहीं ला सकाई कि आप खुदी अपनी कम्यूनिटी के वोट आपने भूत से पुरा भूत का डेटा है का वोट ने ज्यादा करके बीजेबी को वोट किया तो आप मेरे उपर उंगली क्यों दालते हैं कि आज अगर आप देखेंगे कि यही अगर आपका जस्टिफिकेशन है तो अगर आपको लगता है तो आपने भागमा में केंडिट क्यों दिया कि आपने सो टीपदा यहाँ अगर लकिन अगर वाड़न केंड़ नरुटिए यह सभी ने शांतिर गापने में में क्यों दिय आपका तो चांस नहींथ है को एप आपने जामानों में क्यों है कि आपका चांस नहीं था अ आपने ओसे के लिए वोों बट तरह होते है कृष्णपूर में क्यों रूमिज है क्वॉच लिए करम छरा में कोई चांस नहीं था अपने क्यों दिया तो आपने भी और ऐसा नहीं है कि हम लोग बहुत जगे से से शरस्सकर muss है और हम लोग यहार है क्योंकि आपका कर मत में कुठ से जाता कि तो यह लोजिक सिर्थ हमारे उपर अप्लाय होगा नहीं होगा एक और इंट्रेस्टिंग सब्सक्राइफ दीनिक सीथिक जिते अलट्रें प्रहना है सब्सक्राइफ डिया होता तो जिता आज जिता जितन्ह성 ओल्सा खीजिता है तके हैं कि तप्रहिकों बातर्टित अनौन कोँध कि जन्रेलरिया ।ude तो गलती सब तरफ से हुई है एक आदमी को गलती उंगली पॉइंट करकी करने से ठीक नहीं गलती सब से होता है लेकिन किसी को दलाल बोलना किसी को बोलना इसने यह रुपया खाया वो गलत बात है आप opposition unity के बारे बात करते हो जिस दिन हारे अपना हार को नहीं स्विकार करके आप दूसरी के उपर उंगली लगाते हैं यह गलत बात यह मानना पड़ेगा पच्चे साल पच्चे साल ट्राइबल का वोट लेकर पच्चे साल ट्राइबल का वोट लेकर सीपेम ने त्रुपरा में राच किया जिस दिन सीपेम ने ट्राइबल का चेहरा जितिन्द चोधरी को बनाया उस दिन सीपेम का वोट बीजीपी में चला गया है उसमें भी आप खुरा सा गंबीर से बात सोचे मैं कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं लेकिन सच्चाई है मानना पड़ेगा कि पस्चिम बंगाल में मैक्सिमम हिंदू बंगाली बीजेपी को वोट कर रहा है मुसल्मान का कंसॉलिडेशन से ममता बैरजी जीत रही है डेटा बता रहा है त्रुपुरा में भी मैक्सिमम है जेनरल एरिया के लोग बीजेपी को वोट कर रहे हैं बीजेपी को और यह सच्चाए आपको स्विकार करना पड़ेगा आपका पडोसी वोट कर रहा है आपका भांजा वोट कर रहा है आपका भाई वोट कर रहा है आपका रिष्टेदार वोट कर रहा है आप नहीं कर रहे हो तो इसके उपर मेरे उपर आरोप देना गलत है ट्राइबल किसी का जागिरदारी नहीं है किसी का वोट बैंक नहीं है आज एक अंचुलिक पार्टी बना है अपने अधिकार के लिए बात करने के लिए और हम लोग अपना अधिकार के लिए बात करेंगे 25 साल तक आप लोग हमारा वोट लेकर पावर में रहे आज आपने जब खुद एक जनजाती को CM का फेस बनाया तो वोट नहीं मिला क्योंकि आप ही के लोग ने बीजेपी को ज़्यादा वोट किया एक जनजाती फेस को वोट नहीं किया यह आपके अंदर भी डिस्कॉशन होना चाहिए अब कोई दूसरा सवाल आता है आई होब अव अधर्य को अधर्य को अधर्य को खत्म करता हूं एक अच्छा पॉइंट्स मेरे सामने आया था सबसे पहले पॉइंट्स आया था कि आपका आने वाला रस्ता क्या होगा मैं आज फेस्बुक लाइब कर रहा हूं कि कल मैं जाओंगा मैं मुखी मंत्री कुविश करूंगा अगर कॉंसिटूशन से लिए इंट्री लोकीटर का रिटन नोटिफिकेशन आता है उस दिन से हम कंस्ट्रॉक्टिवली बात करेंगे लेकिन जब तक नहीं आता है ऑपोजिशन में जगा बहुत अच्छा है हम वहां से हम अपना अपना responsibility में और ADC में इतना कम पैसा मेला है ADC में fund release नहीं हुआ है मैं अनुरोथ करता हूं कि हमने जनादेश मांगा माना पीपल अप्रुपरा आप वोटे को अनुरूबल चीफ मिनिस्टर मानिक शाह इविश इंड बेस विल नौ बीड़ेट इंड गवर्मेंट इप्रासा पीपल आप अलसो वोटे पर अगर आपको 30 पसंट इप्रासा को छोड़के तुप्रा को चलाना है तो यह सब का साथ सुनना परेंगा है आज तिप्रा अपना वोत्र कूंऻ मिला PA क्योंकि यह जो हमारा problem है genuine problem मुझे अपने लिए कुछ नहीं क्यों मेरा टबार ठीक नहीं है आपने देखा होगा मेरा फिसले दो मेहना में अल्मूस मुझे ट्रीट्मेट के लिए लेकिन मैं अपने लोगों को आधे रास्ते में छोड़कर दोका देकर गड़्डारी नहीं कर सकते और यहां में फेस्बुक में एक दो लोग हैं तीन लोग हैं चार लोग हैं मैंने देखा सुमान कोई है सुमान मजाक मत ओड़ा किसी का मजाक मत ओड़ा मैं आपको आँख में आँख देकर बोल रहें हम लोग हानी बुसा हैं मजाक मत ओड़ा प्यार से बात करोगे तो प्यार से इजद मिलेगा मजाक ओड़ाओगी तो आने वाले दिन में आपी को कश्ट हो के संवान दो सम्मान है कि मेरा पार्टी का डिमांड जो है वो मेरा पार्टी का ए को कि आपका जो व्यूस है वह आपका व्यूस है डिसाइड कर जब हम लोग को बात करेंगे लेकिन किसी का मजाक मत हो हुआ हमारे अंदर भी दिल है हमारे लोगों के अंदर भी दिल है हमारा भी सेंटिमेंट है यह मैं आपको प्यार से बोल रहा हूं कि इसको चितावनी मत समझने लेकिन किसी भी गरीब इंसान का गाउं में उसका मज़ाख नहीं इनको छोड़िए एक दो आरती रियांग और सचलंग दे बर्मा मुचम आपको कुछ को दो, दो समय एक दो, इसकी हो तो एक करते हूं .. ठिद्धू थे कोरता है ।ी चुट थे इकन पिकते हम तो चाहद नहीं है बिफ़ वुद आपको चुछ पूस्त अजनों मेराख का parte how youS MLMT आप से मुझे शकति मिलता हैеру आपका एकता दूबर मुझे पावर मिलता है आपका एकता देकर। हमारे मारे मत ब्लपन अगर आप कमजिभ हो जाएंगे आ यह मुझे अपको मुझे पावर नहीं मिलता हैं क्याल मुजे आपसे शक्ति मिलता तो आप लोग एक रहें, I love you, God bless you, stay united, we will, we will come, God willing उपर भगवान देख रहा है, हमें constitutional solution के लिए बात आगे चलेगा, मिलेगा, और जब तक नहीं मिलेगा, हम लोग जहां में हैं, जहां में थे, वहीं में रहेंगे, यह मेरा message है, बहुत लोग fake news circulate करते हैं, WhatsApp में करते हैं, आपका दायत्य है, कि जो मैंने आपको आज directly Facebook live से बोला है, वो आप हर गाउं में जाके बोलिए, हर कामी में जाके बोलिए, और मेरा message सब के पास पहुच जाएगे, बलाए बलाए नो हम भाई, धन्यवाद, थैंक यू, हम लोग आज 0 से 13 में आये हैं, एक दि हम भाई